आपने कुछ सालों पहले सोचल मीडिया पर एक बच्चे का वीडियो खूब वाइरल होते हुए देख होगा इस वीडियो में एक बच्चा सिग्रेट पीता हुआ दिखाई दे रहा है ये बच्चा जिसका नाम अल्दी रिजाल है अब ये आठ साल का हो चुका है और इस बच्चे ने कड़ी मेहनत करके सिग्रेट की आदत से भी चुट कारा पा लिया है अल्दी का कहना है कि सिग्रेट की आदत छोड़ना इतना आसान नहीं था क्योंकि जब अल्दी ने सिग्रेट छोड़ने की कोशिश की तो हर समय उनके मून का स्वाध खट्टा सा रहता था उनको चक कर आने लगते थे सिग्रेट छोड़ चुका अल्दी अब कहता है कि अब मैं काफी ताजा महसूस करता हूँ अल्दी की मा जिनका नाम डाइना है वो बताती है कि अल्दी को जब सिग्रेट पीने की आदत थी तो अगर उसे सिग्रेट ना मिले तो वो नाराज हो जाता था और नाराज की में सभी सामान यहां वहफेटने लगता था कई बार तो ऐसा हुआ कि सिग्रेट की तलब के कारण अल्दी ने खुद को ही नुकसान पहुचा लिया अल्दी से बड़े उसके दो भाई और भी है पर उनको ये आदत नहीं है पर अल्दी इस आदत का शिकार हो गया था इंडोनेशिया में आपको करीब ऐसे कई बच्चे मिल जाएगे जो तमबाकू की लगत का शिकार है अल्दी की मा बताती है कि जब वो सुबह सुबह सबजी बेचने के लिए मार्केट जाती थी वहाँ पर बहुत से लोग सिगरेट पीते थे और उन्हीं लोगों ने छोटे से अल्दी में सिगरेट की बुरी आदत लगा दी आज के समय में अल्दी के अंदर से स्मोकिंग की आदत दूर हो गई है और वो साधारन बच्चों की तरह स्कूल जाकर पढ़ाई कर रहा है पर इस स्मोकिंग की आदत को छूने के लिए उसको बहुत सारी कर्ठिनाईयों का सामना करना पढ़ा है इस आदत से छुटकारा पाने के लिए उसे लगातार कई दिनों तक अपने परिवार के लोगों से दूर पुनरवास के इंदर में बिताना पढ़ा था यहां पर शनल कमीशन फॉर चाइल्ड प्रोटेक्शन के चेर्मेन और चाइल्ड साइकॉलोजिस्ट और सेतो मुल्यादी ने उसे अपनी निगरानी में रखा था डॉक्टर बताते हैं कि अल्दी की सिगरेट की आदत को चुरवाना इतना आसान नहीं था इसके लिए उन लोगों को बहुत मेहनत करनी पड़ी पहले उन्होंने अल्दी की सिग्रेट की आदत चुरवाई और फिर बाद में उसके खाने को उसकी डाइप में शामिल करने लगे डॉक्टर मूल्यादी का मानना है कि जिस बच्चे की इच्छा शक्ती मजबूत होती है वो बच्चा इस आदत से आसानी से चुटकारा पा सकता है अबल्दी की सिग्रेट की आदत पूरी तरीके से छूट चुकी है और अब उनका कहना है कि वो फिर से सिग्रेट पीकर बीमार नहीं पढ़ना चाहता और वो लोगों को भी यही संदेश देता है कि वो भी सिग्रेट से दूर रहे क्योंकि इसे छोड़ पाना बहुत मुश्किल होता है